नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news और मैं हूं यति आपके साथ। पटना JP गंगा पथ की ओपनिंग पहले ही हो चुकी है, जिससे पटना के लोगों को ट्रैफिक जाम से काफी राहत मिली है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि दीघा से पटना की दूरी महज सात मिनट तक हो गई है। मुंबई के मरीन ड्राइव की तरह बने JP गंगा पथ को बनाने में करीबन अड़तीस करोड़ रुपए की लागत लगी है। JP गंगा पथ के बन जाने से उत्तर बिहार से पटना की कनेक्टिविटी भी बेहद बेहतर हो गई है। बात यह भी सामने आ रही है कि पटना JP गंगा पथ पर अब टोल प्लाजा लगने जा रहा है। सरकार द्वारा तैयारी भी शुरू कर दी गई है। लोगों की सुरक्षा को नजर में रखकर सरकार द्वारा ये कदम उठाया गया है, क्योंकि आए दिन कुछ न कुछ दुर्घटना के मामले सामने आते ही रहते हैं। आपको बता दें कि जगह-जगह लोगों की सुरक्षा के हिसाब से टोल टैक्स की नीति बनाई जाएगी। एक खबर ये भी आ रही है कि दीघा से दीदारपुर तक आने जाने के लिए पटना के लोगों को एक नया विकल्प मिलने जा रहा है। शहर की दूसरी सड़कों की तरह जेपी पथ पर ट्रैफिक तो नहीं होती, लेकिन सही ट्रैफिक की सुरक्षा ना होने की वजह से कई दुर्घटना आए दिन होते रहती हैं। ऐसे में टोल प्लाजा बनाने का ये आइडिया पटना वासियों के सुरक्षा के लिए बहुत सही है। अब बात की जाए टोल प्लाजा कहाँ और कब लगेगा, तो हम आपको बताते हैं कि JP गंगा पथ पे कहां-कहां टोल प्लाजा लगेगा। सबसे पहला नाम राजापुर के पास बन रहा टोल प्लाजा का आया है, जहां टोल प्लाजा बनने का काम शुरू हो गया है, जिसके लिए एक रिपोर्ट में सामने आया है कि सरकार ने आवास तथा शहरी विकास के टोल से करीबन 2500 करोड़ की लागत के लिए कर्ज लिया है, जिसका भुगतान टोल टैक्स वसूली से ही चुकाया जाएगा, जो कि यात्री और वहां से आने जाने वाले गाड़ियों से टैक्स लेकर जमा की जाएगी। यही नहीं, इसके अलावा ये भी सुनने में आया है कि टैक्स की वसूली तीन तरीके से की जाएगी, जिसको लेकर अभी योजना बनाई जा रही है, जिसमें राजापुर के पास दो तरफ से वहीं तीन-तीन काउंटर लगाने की बात भी सामने आई है। खबरों की माने तो टोल टैक्स वसूली के नियम अलग होंगे, जिसमें टोल नीति के अंदर निजी वाहन और वहां रह रहे लोगों के लिए अलग नियम बनाए जाएंगे। वहीं सामान भरी लोडर गाड़ियों के लिए अलग टोल टैक्स वसूली के लिए बूथ बनाया जाएगा। वहीं जो लोग वहां से बार-बार आना जाना करते हैं उनके लिए अलग से प्रतिबंध किए गए हैं। साथ ही बात ये भी सामने आ रही है कि वहां से जो लोग बार-बार आना जाना करते हैं उनके लिए अलग से प्रबंध बनाया गया है, ताकि उन्हें किसी तरीके की समस्या ना हो। ओवरलोड चल रही गाड़ियों से जुर्माना वसूलने के लिए वेट मशीन भी लगाई जाएगी। साथ ही Bihar state road development corporation limited के अधिकारियों की एक टीम अन्य राज्यों में लगने वाले टोल का अध्ययन करने में जुटी हुई है। ओवरलोड चल रही गाड़ियों से जुर्माना वसूलने के लिए वेट मशीन लगाई जाएगी। Bihar state road development corporation limited अधिकारियों की एक टीम जो है वो अन्य राज्यों में लगने वाले टोल की अध्ययन करने में जुट गई है। देश के कई राज्य सरकारों द्वारा शहर को जाम से निजात दिलाने के लिए अपने खर्च के साथ लोन लेकर एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा। दूसरी तरफ बात करें उत्तर भारत से पटना आने जाने वाले लोगों की, तो जहां JP गंगा पथ पर होकर पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल जाते हैं, वहीं दूसरी तरफ औरंगाबाद और बक्सर की तरफ से आने वाले लोग एम्स अस्पताल रोड से दीघा पथ पर होकर ही आते हैं। ऐसे अशोक राजपथ से दीघा और दानापुर में रह रहे लोग पटना रिंग रोड के रूप में इसका उपयोग कर ही रहे हैं, जिसको लेकर सरकार ये भी तैयारी कर रही है कि वेस्ट दीघा रास्ते शेखपुरा और पूर्व में दीदारगंज से कच्ची दरगाह तक जाए, ताकि वहां से आने जाने वाले लोगों को किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। वहीं खबरों की माने तो पथ विकास निगम के उप महाप्रबंधक अरुण कुमार ने बताया है कि टोल प्लाजा बनाने का प्लान परियोजना में ही शामिल है, जिसके अंदर काउंटर के साथ साथ टोल प्लाजा भवन भी निर्माण होना है। उन्होंने ये भी कहा कि अभी सरकार द्वारा टैक्स की नीति नहीं बनाई गई है, जब वह बन जाएगी उसके बाद टैक्स का मूल्य तय किया जाएगा। ऐसे तो दीघा से दीदारगंज तक आई सड़क परियोजना का बस अमूमन एक भाग ही बनकर तैयार हुआ है। JP गंगा पथ पर वाहनों के सफर करने वाले लोगों को अप्रैल से टोल टैक्स देना होगा, जिसको लेकर टोल प्लाजा निर्माण अभी से शुरू हो गया है। इसके लिए राजापुर पुल के पास टोल बूथ बनने का काम भी चल रहा है। अगले महीने से प्रशासनिक बिल्डिंग का निर्माण कार्य भी शुरू हो जाएगा, जिसके बाद ही बाकी के कार्य की शुरुआत होगी। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।